यदि आप रोज़ रोज़ एक ही तरह की सब्जी रोटी खा के बोर हो गए हैं तो आज मैं आपको ऐसी पारंपरिक रेसिपी बनाना बताऊंगी जो हर मौसम के लिए एकदम परफेक्ट रहेगी। तो नमस्कार, Papa Mummy Kitchen में आप सभी का स्वागत है। इसके लिए यहाँ पर मैंने एक मिक्सी का जार लिया है, तो उसमें सबसे पहले हम 1 टेबल स्पून जितना आखा धनिया डाल देते हैं और 1 टीस्पून जितनी सौंफ डाल देते हैं। सौंफ का फ्लेवर इसमें बहुत ही अच्छा आता है, तो सौंफ आप ज़रूर डालें। और 5-7 मैंने लहसुन की कलियां ली है, ये भी इसमें डाल देते हैं। यदि आप लहसुन नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं, इसकी जगह पे आप हींग डाल सकते हैं। हींग कभी डालना है वो मैं आपको बाद में बताती हूँ। यहाँ 1 इंच जितना मैंने अदरक लिया है, इसको मैंने साफ धो लिया है और बड़ा बड़ा ही काट लिया है, ये भी इसमें डाल देते हैं। और ढक्कन लगा करके इन सभी को हम पीस लेते हैं। तो आप देख पा रहे हैं इस तरह से पीस करके तैयार हो गया है। ये थोड़ा दरदरा पीस के तैयार होता है, एकदम महीन पेस्ट नहीं बनाना है। अभी इसे हम साइड में रख देंगे। और यहाँ पर मैंने 200 ग्राम जितना पनीर लिया है, ये मार्केट का पनीर ही है, आप चाहे तो घर पे ही पनीर बना सकते हैं। अभी इस पनीर को हम कद्दूकस कर लेते हैं। इस रेसिपी के लिए पनीर यूज करना बहुत जरूरी है। यदि आपके पास पनीर नहीं है तो इसकी जगह पे आप 1 किलो दूध को फाड़ करके उसका छेना इस्तेमाल कर सकते हैं, उसका टेस्ट भी इसमें बहुत अच्छा आएगा। 1 किलो दूध से भी लगभग 200 ग्राम जितना छेना बन करके तैयार हो जाता है। दूध आप अपने घर में जो भी आता है उसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह से पूरे पनीर को मैंने कद्दूकस कर लिया है। अभी इसे भी हम साइड में रख देते हैं। और यहाँ पर मैंने छोटी साइज के प्याज लिए हैं, जो कि वजन में लगभग 300 ग्राम प्याज है। इस प्याज को मैंने बाहर का छिलका निकाल करके धो लिया है। यदि आपके पास छोटी साइज के प्याज नहीं है तो आप मीडियम साइज के या बड़ी साइज के प्याज भी ले सकते हैं। यदि आप बड़ी साइज के प्याज लेते हैं तो उसका आप 4 पीस कर लें। यदि छोटी साइज के प्याज लेते हैं तो आप इस तरह से इसे काट लें। इसके बीच में हम चीरा लगा देंगे, पूरा नहीं काटना है, आधे तक चीरा लगाना है। मैंने आधे तक इसको चीरा लगाया है, पूरा नहीं काटा है। यहाँ तक हमने चीरा लगाया है, इतना ही हमें चीरा लगा के तैयार करना है। इस तरह से सभी प्याज को मैंने चीरा लगा करके तैयार कर लिया है। पर इस चीज का ध्यान रखें, इधर साइड में हमें चीरा नहीं लगाना है। जिस साइड से प्याज जुड़ा हुआ रहता है उस साइड में हमें चीरा नहीं लगाना है, उसके बैक साइड में हमें चीरा लगाना है, जिससे हमारा प्याज साबुत रहेगा। तो देखिए इधर साइड से प्याज जुड़ा हुआ है, इसके बैक साइड में हमें चीरा लगाना है। यहाँ पर मैंने एक बाउल लिया है, एक बाउल के अंदर 1 कप जितना दही डाल देते हैं। दही हमें फ्रेश ही लेना है, खट्टा दही नहीं लेना है। खट्टे दही का टेस्ट इसमें ज़्यादा अच्छा नहीं लगेगा। दही को एक बार अच्छे से फेंट लेते हैं, क्योंकि दही के अंदर जो लम्प्स वगैरह होते हैं वो ऐसे निकल जाते हैं। फेंटने के बाद आप देख पा रहे हैं दही अच्छा स्मूथ हो गया है। अभी जो प्याज को हमने चीरा लगा के रखा था वो प्याज इसमें डाल देते हैं और प्याज को हल्का सा मिक्स कर लेते हैं। और इसी के साथ इसमें कुछ मसाले डाल देते हैं। तो सबसे पहले इसमें हम 1 छोटा चम्मच जितना नमक डाल देते हैं। तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा डाल सकते हैं। और 1.5 छोटा चम्मच जितना कश्मीरी लाल मिर्ची डाल देते हैं। कश्मीरी लाल मिर्ची ज़्यादा तीखी नहीं होती है, पर इसका कलर बहुत अच्छा आता है। और आधा छोटा चम्मच जितना हल्दी पाउडर डाल देते हैं और आधा छोटा चम्मच जितना ही गरम मसाला डाल देते हैं और सभी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इस तरह से मिक्स करके रख देंगे तो सभी मसालों का टेस्ट प्याज के अंदर तक चला जाएगा और दही की खटाई भी इसके अंदर तक चली जाएगी, जिससे इसका स्वाद बहुत अच्छा आएगा। आप सभी जानते ही हैं कि गर्मियों के दिनों में प्याज हमें ज़्यादा खाना चाहिए और कोई भी खाने के साथ में हमें प्याज जरूर खाना चाहिए। इसीलिए खास तौर से आज मैं ये रेसिपी आपको बनाना बता रही हूँ। मेरी मम्मी तो इसे हर मौसम में बनाती थी और बहुत ही स्वादिष्ट बनके तैयार होती थी।
अभी ढक्कन लगा करके 10 से 15 मिनट के लिए इसे साइड में रख देते हैं। तब तक मैंने एक पैन लिया है और पैन में सबसे पहले 2 टेबल स्पून जितना घी डाल देते हैं। आप चाहे तो इसकी जगह पे तेल भी डाल सकते हैं या बटर भी डाल सकते हैं, उसमें भी ये बहुत अच्छा बनके तैयार होता है। और गैस को चालू कर देते हैं। अभी घी हमारे गर्म हो गया है। घी गर्म होने के बाद में इसमें हाफ टी स्पून जितनी राई डाल देते हैं और इसी के साथ इसमें 1 टीस्पून जितना जीरा डाल देते हैं। जीरा और राई को पहले अच्छे से पका लेना है। राई इसमें कच्ची नहीं रहनी चाहिए। राई यदि कच्ची रहेगी तो कड़वी लगेगी, इसलिए राई चटकने तक हमें पकाना है। अभी जीरा भी अच्छे से पक गया है और राई भी चटकने लग गई है। जब राई चटकने लग जाती है तो उसके बाद में जो अदरक लहसुन को हमने पीस के रखा था वो इसमें डाल देते हैं। इसमें अदरक, लहसुन, सौंफ और आखा धनिया को हमने पीसा था। पीस करके डालने से इसका स्वाद ज़्यादा अच्छा आएगा। आंच को इस समय हमें मध्यम कर लेना है। मध्यम आंच में मसाले पका करके तैयार करें। इसी के साथ मैंने 4-5 कड़ी पत्ते लिए हैं जिसको मैंने महीन महीन काट लिया है, ये भी इसमें डाल देते हैं। और एक छोटी साइज का प्याज लिया है जिसको भी मैंने महीन महीन काटा है, ये भी इसमें डाल देते हैं। थोड़ा सा प्याज डालने से इसका टेस्ट अच्छा आएगा। यदि आप लहसुन नहीं खाते हैं तो जिस समय मैंने सूखे मसाले डाले थे उस समय आपको हींग डालना है, उसके बाद में सूखे मसाले डालने हैं। प्याज को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, हल्का ट्रांसलूसेंट दिखने लग जाए उतना ही पका करके तैयार करना है। अभी थोड़ा सा धनिया इसमें डाल देंगे। इस समय थोड़ा धनिया डालेंगे तो इसका फ्लेवर अच्छा आएगा। और धनिया को भी हमें हल्का सा पका लेना है। जब तक ये मसाले पक रहे हैं तब तक प्याज को भी मसाले के अंदर रखे हुए लगभग 10 से 15 मिनट हो गए हैं। इसे वापस चेक कर लेते हैं। तो 10 से 15 मिनट में आप देख पा रहे हैं मसाला प्याज के अंदर तक चला गया है और प्याज में से भी काफ़ी पानी छूट गया है। इस तरह से एक बार आप अपने घर पे बना के देखें, इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। जब तक हमने प्याज को देखा तब तक मसाले भी हमारे बहुत ही अच्छे से पक करके तैयार हो गए हैं और इसकी खुशबू इस समय बहुत ही अच्छी आ रही है। अभी इस प्याज को इसमें डाल देते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसको कंटिन्यू आप चलाते रहे जिससे कि दही फटे नहीं। तो आप देख पा रहे हैं इस समय ग्रेवी काफ़ी पतली लग रही है। इस तरह की ग्रेवी प्याज के अंदर तक चली जाएगी जिससे प्याज का स्वाद बहुत अच्छा आएगा। अभी ढक्कन लगा करके इसे 4 से 5 मिनट तक पका लेंगे जिससे दही हमारा अच्छे से पक जाएगा और इसी के साथ में प्याज भी पक जाएंगे। अभी इसे पकाते हुए लगभग 3 से 4 मिनट हो गए हैं। इसे खोल करके देख लेते हैं। तो आप देख पा रहे हैं प्याज के थोड़े थोड़े मुँह खुल गए हैं। ये अभी तक पूरी तरह से पक्के तैयार नहीं हुए हैं, हमें इसे अभी तक और पकाना है। इस तरह से मुँह खुल जाने से ग्रेवी इसके अंदर तक चली जाती है जिससे इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। अभी इसे 2 से 3 मिनट तक और पकाएंगे जिससे प्याज थोड़े सॉफ्ट भी हो जाएंगे। अभी इसे पकाते हुए 2 से 3 मिनट और हो गए हैं। तो आप देख पा रहे हैं दही में से और ग्रेवी में से घी अलग हो गया है। दही हमारा अच्छे से पक गया है और इस समय इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आने लग गई है। अभी जिसके अंदर मैंने मैरिनेट करने के रखा था उसी बर्तन को ले लिया है और इसमें थोड़ा गर्म पानी डाल देते हैं और इसे अच्छे से मिक्स करके इसमें डाल देते हैं।
इसमें हमने गर्म पानी डाला था इसलिए उबाल इसमें मेंटेन है। अभी जो पनीर को हमने कद्दूकस करके रखा था वो इसमें डाल देते हैं। तो आप देख पा रहे हैं सब्जी कितनी स्पेशल बनके तैयार हो रही है। इतनी स्पेशल सब्जी को आप कोई भी रोटी, पूड़ी, पराठा, चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं। तो आप भी अपने घर में एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें, जिससे आप भी इस सही सब्जी का स्वाद एंजॉय कर सकें। अभी इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी यहाँ पर मैंने 2 हरी मिर्ची ली है जिसको मैंने लंबा लंबा काट लिया है, ये इसमें डाल देते हैं। अभी ढक्कन लगा के इसे 2 से 3 मिनट तक और पका लेते हैं। अभी इसे खोल करके देख लेते हैं। इसे 2 से 3 मिनट तक मैंने और पका लिया है। तो आप देख पा रहे हैं सब्जी की ग्रेवी बहुत ही अच्छी बनके तैयार हुई है। अभी इसमें 1-2 चीज़ें और ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने 1 टेबल स्पून जितनी कसूरी मेथी ली है। इसको इस तरह से मसल करके इसमें डालेंगे, जिससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। इसी के साथ इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं। थोड़ा हरा धनिया मैंने पहले डाल दिया था और थोड़ा इस समय डाल देते हैं, जिससे इसका लुक बहुत अच्छा आएगा। इस तरह से हमारे पारंपरिक प्याज पनीर की शाही सब्जी बनकर के तैयार हो गई है। आपने साबुत प्याज की सब्जी तो बहुत तरह से बनाई होगी, पर इस तरह की सब्जी आपने पहले कभी नहीं बनाई होगी। ये सब्जी बहुत ही रिच होती है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है। अभी इसी वीडियो में मैं आपको एक बचे हुए चावल की एक पारंपरिक रेसिपी बनाना बताऊंगी। इसके लिए यहाँ पर मैंने मेजरिंग कप के हिसाब से बचे हुए 1 कप चावल लिए हैं। ये पके हुए चावल हैं। शाम को मैंने चावल बनाया था, उस समय इतना चावल बच गया था। यदि आपके पास मेजरिंग कप नहीं हो और घर में कोई भी कटोरी हो, प्याला हो, उसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसी के नाप से आपको सभी चीज़ें लेनी है। यहाँ पर मैंने एक बाउल लिया है, बाउल के अंदर ये चावल डाल देते हैं। यहाँ मैं आपको बता देती हूँ, आपके घर में आप जो भी चावल खाते हैं उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आप ब्राउन राइस खाते हैं तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आपकी रेसिपी एकदम बढ़िया और परफेक्ट बनके तैयार होगी। जितना आप चावल लेते हैं उतना ही आपको इसमें पानी डालना है और हल्के से इसे दबा देना है और ढक्कन लगा करके 8 से 10 घंटे के लिए रख देते हैं। इसको कोई भी ठंडी जगह में रखने की जरूरत नहीं है, ना ही गर्म जगह में रखने की जरूरत है। और फ्रिज में तो आप बिल्कुल भी नहीं रखें। पूरी रात भिगाने से क्या होता है कि चावल फर्मेंट हो जाते हैं और इसमें पाचन के लिए फायदेमंद प्रोबायोटिक बैक्टीरिया डेवलप हो जाएंगे। इसी के साथ इसमें रेजिस्टेंस स्टार्च भी डेवलप हो जाएगा। तो ये रेसिपी हमारे इम्यून सिस्टम को और पाचन को इम्प्रूव करने में फायदेमंद रहती है। अभी इसे भिगा के रखे हुए लगभग 10 घंटा हो गया है। इसे खोल करके देख लेते हैं। तो 10 घंटे में आप देख पा रहे हैं चावल अच्छे से फूल गए हैं और पानी भी थोड़ा इसमें कम दिखने लग गया है, थोड़ा धुंधला भी दिखने लग गया है। जो चावल के प्रोबायोटिक तत्व थे वो पानी में आ गए हैं। अब इस चावल को हम पानी के साथ ही मिक्सी के जार में ट्रांसफर कर लेते हैं। इसी के साथ इसमें 1 छोटा चम्मच जितना नमक डाल देंगे। यदि आपने चावल को पकाते समय नमक डाला हो तो इस समय थोड़ा नमक कम डालें या नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा भी डाल सकते हैं। इसी के साथ यहाँ पर मैंने आधा कप जितना दही लिया है। 1 कप चावल लेते हैं तो उसमें आपको आधा कप जितना दही डालना है। ये मैंने फ्रेश दही लिया है और आपको भी फ्रेश दही ही लेना है क्योंकि खट्टा दही इसमें अच्छा नहीं लगेगा। और ढक्कन लगा करके इसे हम पीस लेते हैं। तो आप देख पा रहे हैं इसका एकदम स्मूथ पेस्ट बन गया है। इसी तरह का स्मूथ पेस्ट हमें बना करके तैयार करना है। गर्मियों के मौसम में दही और चावल से बहुत सारी रेसिपीज बनाई जाती है।
मुझे इस समय इसकी कंसिस्टेंसी बराबर लग रही है। यदि आपको इससे पतला रखना हो तो मिक्सी के जार में पानी डाल दें, वो इसमें आप डाल सकते हैं। जार भी साफ हो जाएगा और ये भी कंसिस्टेंसी आपके बराबर हो जाएगी। अभी इसे हम साइड में रख देंगे और यहाँ पर मैंने एक बर्तन लिया है। इस बर्तन में सबसे पहले हम 1 टेबल स्पून जितना घी डाल देते हैं। आप चाहे तो इसकी जगह पे तेल भी डाल सकते हैं। जैसे ही घी गर्म हो जाए आँच को थोड़ा धीरे कर लें। अभी इसमें आधा छोटा चम्मच जितनी राई डाल देते हैं और 1 छोटा चम्मच जितना जीरा डाल देते हैं। इसी के साथ मैंने 1 छोटा चम्मच जितनी उड़द दाल ली है। उड़द दाल को मैंने साफ धो लिया है और सुखा दिया है। उड़द दाल को भी अच्छे से पका लेंगे। अभी मैंने एक हरी मिर्ची ली है जिसको महीन महीन काट लिया है, ये इसमें डाल देते हैं। और 5-7 कड़ी पत्ते लिए हैं, वो भी इसमें डाल देते हैं। कड़ी पत्तों को मैंने काट के डाला है। अभी मैंने एक छोटी साइज का प्याज लिया है जिसको मैंने महीन महीन काटा है, ये भी इसमें डाल देते हैं। प्याज को हमें हल्का सा पका लेना है, इसका क्रंच इसमें बरकरार रहना चाहिए। तो सिर्फ मैंने इसको 15 सेकंड तक पकाया है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। लास्ट में इसमें थोड़ा सा अदरक डाल देते हैं। अदरक को मैंने कद्दूकस कर लिया है, इसको भी हमें थोड़ा सा ही पकाना है। अभी सभी चीज़ें अच्छे से पक गई है। अभी गैस को बंद कर देते हैं। अभी साइड में जो हमने चावल और दही का पेस्ट बना के रखा है उसको हमने वापस ले लिया है और आप देख पा रहे हैं ये काफ़ी गाढ़ा हो गया है। अभी जो हमने छौंक बनाया है वो इसमें डाल देते हैं और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अभी इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं। हरे धनिया का फ्लेवर इसमें बहुत ही अच्छा आएगा। पारंपरिक तौर से इसे चावल की कांजी कहा जाता है क्योंकि इसको हम 8 से 10 घंटा तक फर्मेंट करके बनाते हैं। आप चाहे तो इसे चावल का सूप भी कह सकते हैं या चावल का रायता भी कह सकते हैं। लास्ट में मैं इसमें थोड़ी सी बूंदी डाल देती हूँ। ये डालना ऑप्शनल है क्योंकि हमारे घर में सभी इसे बूंदी डाल करके पीते हैं। आप यदि पीते हैं तो इसे थोड़ा सा पतला कर सकते हैं, यदि खाने के साथ में लेते हैं तो थोड़ा सा गाढ़ा भी रख सकते हैं। तो इस तरह का गर्मियों के मौसम में बना के पीते हैं तो हमारा इम्यून सिस्टम भी स्ट्रांग रहता है और गर्मी के कारण से जो छोटी मोटी बीमारियां होती है जैसे कि डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम ज़्यादातर लोगों को होती है तो वो नहीं होगी। पाचन तंत्र भी स्वस्थ रहेगा। इसी के साथ जो लू की प्रॉब्लम होती है उससे भी हमें निजात मिलता है। इस तरह से हमारे बचे हुए चावल का भी इस्तेमाल हो गया और फायदा भी हमें मिल गया। तो फिर मिलेंगे ऐसे ही दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।